Hello everyone, I am Ramesh Nishad and welcome you all on behalf of Abhipsa and Abhipsa team. And आज के इस वीडियो लेक्चर में हम कवर करने वाले हैं do as directed के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। इससे पहले मैंने दो वीडियोस और आपके लिए लाए हुए थे, यदि आपने उन वीडियोस को नहीं देखा हुआ है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप जा करके देख सकते हैं। तो ये do as directed का Part-3 है। सो नाउ लेट्स स्टार्ट। हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो ये है, राहुल रन्स फास्ट। इसमें क्या करना है, change the sentence into negative. Negative में चेंज करना है, जो सेंटेंस है पॉजिटिव में है इसे हम नेगेटिव में चेंज करेंगे। तो राहुल रन्स फास्ट, राहुल तेज दौड़ता है। अब ये कौन से टेंस का सेंटेंस है, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट या प्रेजेंट सिंपल का एक सेंटेंस है। तो इसे हम नेगेटिव में चेंज करेंगे। तो नेगेटिव या फिर इंट्रोगेटिव में चेंज करने के लिए प्रेजेंट इंडेफिनिट को किसका यूज करते हैं हम, डू या फिर डज का यूज करते हैं। डू या फिर डज का यूज करते हैं। अब डू का यूज किसके साथ करें, डज का यूज किसके साथ करें, तो डू का यूज हम I, we, you and they हो गया, और वन प्लस सब्जेक्ट यानी एक से ज़्यादा सब्जेक्ट के साथ हम डू का यूज करते हैं। डज का यूज हम किसके साथ करते हैं, डज का यूज हम ही, सी, इट और वन सब्जेक्ट यानी एक सब्जेक्ट के साथ हम डज का यूज करते हैं। तो इसको आप याद रखेंगे, आई, वी, यू, दे और वन प्लस सब्जेक्ट, एक से ज़्यादा सब्जेक्ट के साथ हम डू का यूज करते हैं और ही, सी, इट या फिर वन सब्जेक्ट के साथ हम डज का यूज करते हैं। तो यहाँ पे देखिए राहुल हम लिखेंगे यहाँ पे राहुल, उसके बाद किसका यूज होगा, डज का यूज होगा। देखिए वन सब्जेक्ट, राहुल एक इंसान है तो एक इंसान है इसलिए हम किसका यूज करेंगे, डज का, वन सब्जेक्ट। ठीक है, राहुल के साथ और कोई व्यक्ति रहता या एक से ज्यादा व्यक्ति रहते या फिर आई, वी, यू, दे ये सब होते, तब हम किसका यूज करते, डू का यूज करते। तो राहुल डज, उसके बाद नॉट, अब उसके बाद हम लिखेंगे रन। अब यहाँ पे रन्स नहीं रहेगा, एस या फिर एस को हम रिमूव कर देते हैं जैसे हम नेगेटिव या फिर इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाते हैं। तो राहुल डज नॉट रन, उसके बाद हम लिखेंगे फास्ट। ये हमारा आंसर हो जाएगा जो कि नेगेटिव सेंटेंस है। तो राहुल जो है तेज नहीं दौड़ता है। स्ट्रक्चर की यदि हम बात करें तो स्ट्रक्चर इस तरह से होता है, सब्जेक्ट प्लस, अ, डज, डू या फिर डज, फिर नॉट लिखते हैं, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद फिर लिखते हैं हम ऑब्जेक्ट। तो ये नेगेटिव सेंटेंस का एक स्ट्रक्चर, कंप्लीट स्ट्रक्चर है। सब्जेक्ट प्लस डू या फिर does plus not plus verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट।
Now let's see the next question. There is not much milk in the cup. Underline the determiner. Determiner कौन सा है, इसको अंडरलाइन करना है। तो इसमें पहचानना है कि डिटर्मिनर है क्या, कौन सा है डिटर्मिनर। तो डिटर्मिनर क्या है? डिटर्मिनर इट मीन्स निर्धारक, जो इस बात का निर्धारण करे कि जो चीज़ है वो कितनी मात्रा में है या फिर किसकी है। तो यहाँ पे देखिए कौन सा है, there is not much milk in the cup. तो यहाँ पे जो मच है यही हमारा डिटर्मिनर है। तो आपका जो आंसर हो जाएगा वो होगा मच। मच जो कि बता रहा है कि there is not much milk in the cup, cup में ज़्यादा दूध नहीं है, यानी दूध की मात्रा को बताया जा रहा है ज़्यादा के सेंस में। तो जो भी चीज़ें हैं निर्धारक है वो क्या होता है, वो इस बात का निर्धारण करता है कि कोई कोई भी चीज़ है वो कितनी है और किसकी है। जैसे a few, few, the few, little, a little, the little, much हो गया, मेनी हो गया, ए इन द, ये भी क्या है, ये सब डिटर्मिनर्स है। Now let's see the next question. Priya is 160 centimetre tall, Kanchan is 160 centimetre tall. तो यहाँ पे जो दिया हुआ है दो सेंटेंस है, combine the sentence using as adjective as form. As, as adjective as form में हमें कंबाइन करना है दो सेंटेंसेस को। प्रिया जो है वो 160 सेंटीमीटर टॉल है और कंचन 160 सेंटीमीटर टॉल है, दोनों की लंबाई सेम है। तो हम लिखेंगे, देखिए प्रिया, यहाँ पे लिखेंगे प्रिया, एक को पहले लिखते हैं तो यहाँ पे हो जाएगा प्रिया, उसके बाद इज लिखेंगे। फिर यहाँ पे जो एडजेक्टिव है वो क्या है, लंबाई की बात हो रही है टॉल, तो यहाँ पे लिखेंगे प्रिया इज, और देखिए एज एडजेक्टिव एज, तो यहाँ पे जस्ट हम लिखेंगे एज, एडजेक्टिव क्या है, टॉल है, फिर एज लिखेंगे एज, उसके बाद लिखेंगे नेक्स्ट नेम कंचन। तो ये इस तरह से आप लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा हमारा answer, Priya is as tall as Kanchan, यानी जो प्रिया है वो कंचन की जितनी लंबी है। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं Priya is as tall as Kanchan. यहाँ पे 160 सेंटीमीटर ये सब लिखने की जरूरत नहीं है, हमें सिर्फ ये बताना है कि जो प्रिया है उसकी लंबाई कितनी है, कंचन की जितनी है, बस। Now let's see the next question. Gopal has eaten mangoes. Change into present indefinite tense. Present indefinite tense में चेंज करना है। तो देखिए गोपाल हैज ईटन मैंगोज, ये कौन से टेंस में है, ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में है, जिसमें वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज की गई है। Eat first form, ate second form and eaten ये थर्ड फॉर्म। तो ईटन थर्ड फॉर्म है। अब हम इसे प्रेजेंट इंडेफिनिट में टेंस, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में चेंज करेंगे तो हम किसका यूज करेंगे, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का। तो यहाँ पे हम लिखेंगे गोपाल उसके बाद ये जो वर्ब है उसको हटा देंगे, हेल्पिंग वर्ब भी हट जाएगी और इस तरह से हो जाएगा ये इट्स, गोपाल इट्स, उसके बाद हो जाएगा मैंगोज। ये हो गया प्रेजेंट इंडेफिनिट में। इसका स्ट्रक्चर क्या होता है? सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या फिर ईएस, फिर उसके बाद हम लिखते हैं ऑब्जेक्ट। ये है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का स्ट्रक्चर, सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या फिर एस प्लस ऑब्जेक्ट। अब एस या फिर एस किसमें लगता है? तो एस या फिर एस जो है ये लगता है आपके सब्जेक्ट ही, सी, इट या फिर वन सब्जेक्ट के साथ, वन सब्जेक्ट के साथ। बाकी जो चीज़ें हैं जैसे आई, वी, यू, दे या वन से ज़्यादा सब्जेक्ट है उसके साथ हम सिर्फ और सिर्फ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ करते हैं, एस या फिर एस नहीं लगाते हैं। तो इसको आप याद रखिए। तो गोपाल एक इंसान है इसलिए यहाँ पे हमने क्या लिखा है, इट्स लिखा हुआ है। यदि यहाँ पे मैं लिखता आई तो आई ईट मैंगोज हो जाता, ठीक है। तो इसको आप अच्छे से याद रखिए कि ही, सी, इट या फिर वन सब्जेक्ट है तब हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या फिर एस लगाएंगे। कब? प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में। Now let's see the next question. I give you 100 rupees, make the sentence emphatic. Sentence को एम्फेटिक बनाना है। तो ये कौन से टेंस का सेंटेंस है? आई गिव यू 100 रुपीज, मैंने तुम्हें 100 रुपीज दिए, या इसी को हम ऐसा बोल सकते हैं ना, या मैंने तुम्हें 100 रुपीज दिया, मैंने तुम्हें 100 रुपीज दिया तो था, ऐसा जोर दे करके बोलना, प्रभावी बनाना। तो हम पास्ट इंडेफिनिट में किसका यूज करते हैं? डीड का यूज करते हैं। तो यहाँ पे हम डीड का यूज करेंगे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे आई और उसके बाद हम लिखेंगे डीड। अब ये जो गिव है, देखिए give first form, give second form and third form given. तो आई डिड, अब जैसे ही हम एम्फेटिक सेंटेंस बनाते हैं डीड का यूज करते हैं, ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आ जाती है। तो आई डिड यहाँ पे हो जाएगी गिव, आई डिड गिव, उसके बाद हो जाएगा same to same as, uh, I did give you 100 rupees. ये हो गया हमारा answer, I did give you 100 rupees. Now let's see next question. They won the match, change into interrogative. Interrogative में चेंज करना है, प्रश्नवाचक बनाना है। दे वोन द मैच, कौन सा टेंस है ये? पास्ट इंडेफिनिट। और पास्ट इंडेफिनिट में हम किसका यूज करते हैं? डीड का यूज करते हैं इंट्रोगेटिव या फिर नेगेटिव बनाने के लिए। तो क्या करना है इसमें? इंट्रोगेटिव बनाना है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? डिड, क्योंकि ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस है तो डिड। उसके बाद हम लिखेंगे सब्जेक्ट, डिड दे, उसके बाद वर्ब की कौन सी फॉर्म? विन, won, won, तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज करेंगे। Did they win, अब हम लिखेंगे विन, वॉन नहीं लिखेंगे, विन द मैच। और ये क्वेश्चन वाला है तो यहाँ पे हम क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। तो क्वेश्चन वाले सेंटेंसेस में हम ऐसे क्वेश्चन मार्क लगाएंगे, did they win the match. Next question देखते हैं, he is blank European boy, fill in the blank with correct article. Correct article का यूज करना है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ही इज, यहाँ पे आ जाएगा a European boy, he is a European boy. अब यहाँ पे ए कैसे आया, एन कैसे आया, द कैसे आया, तो ए इन द यानी आर्टिकल से रिलेटेड मैंने सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है जो कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। आप चाहें तो आप उसे देख लीजिए ताकि आप एकदम डिटेल से समझेंगे आर्टिकल को, चाहे कोई भी आर्टिकल आए आप आसानी से बना सको। तो एक बार आप ज़रूर देखिएगा उस वीडियो को। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम यूरोपियन, इसको क्या पढ़ते हैं, यूरोपियन। यूरोपियन इट मीन्स यहाँ पे जो यह है, यह क्या है, एक व्यंजन है, एक कॉन्सोनेंट है, और व्यंजन उच्चारण से ठीक पहले हम ए या फिर अ का यूज करते हैं। स्वर उच्चारण से ठीक पहले हम एन का यूज़ करते हैं, और कोई खास विशेष व्यक्ति वस्तु स्थान है उसके नाम से पहले, उससे पहले हम द या फिर दी का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे आप स्वर, यहाँ पे आप english के अकॉर्डिंग देखेंगे तो ई है, स्वर है, लेकिन आपको क्या देखना है, उच्चारण देखना है। तो यू, यह उच्चारण है, इट मीन्स यहाँ पे आ जाएगा अ या फिर a. He is a European boy. Now let's see the next question. Seema is taller than Mona. Rewrite the sentence using positive degree. Positive degree में हमें क्या यूज करते हुए इसको सेंटेंस को फिर से लिखना है। Seema is taller than Mona. Seema जो है वो मोना से टॉलर है, ज़्यादा लंबी है। अब इसको पॉजिटिव में लिखना है, यानी taller, tall, taller, tallest, long, longer, longest, ऐसा होता है ना। पॉजिटिव, कॉम्परेटिव, यहाँ पे हम कंपैरिजन करते हैं, तुलना करते हैं। सुपरलेटिव होता है जिसमें हम सबसे श्रेष्ठ बताते हैं, सबसे ज़्यादा बताते हैं, तो ऐसा। तो Seema is taller than Mona. अब सीमा जो है वो मोना से ज़्यादा लंबी है, टॉलर है, लेकिन हमें उसी चीज़ को बताना है किसमें, पॉजिटिव डिग्री में। तो हम किसका यूज़ करेंगे, एज एडजेक्टिव एज का, जैसा कि अभी हमने जस्ट पहले देखा हुआ है। तो देखिए जो मोना है यानी सीमा है वो मोना से ज़्यादा लंबी है, इट मीन्स जो मोना है वो सीमा की जितनी लंबी नहीं है, ऐसा हमें बताना है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे मोना को पहले लिखेंगे क्योंकि मोना जो है वो सीमा की जितनी लंबी नहीं है। तो Mona is not, Mona is not as tall as, taller का क्या होगा, टॉल हो जाएगा, एज, उसके बाद हम लिखेंगे सीमा।
ऐसा आपको बताना है। सीमा मोना से ज़्यादा लंबी है, सीमा की लंबाई ज़्यादा है किससे, मोना से। अब उसी को बताना है कि जो मोना है, मोना है वो सीमा की जितनी लंबी नहीं है। तो ऐसा बोलने का बस तरीका बदल जाता है, लेकिन वही चीज़ें बता रहे हैं। Mona is not as tall as Seema. आप चाहें तो ऐसा भी लिख सकते हैं, मोना इज नॉट, यहाँ पे एज की जगह पे सो का भी यूज कर सकते हैं, सो टॉल एज सीमा, ऐसा भी आप लिख सकते हैं। तो ये वाला ज़्यादा अप्रोप्रिएट है, एज एडजेक्टिव, एडजेक्टिव टॉल है, एज, एज एडजेक्टिव, एज का यूज करके, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। Now let's see the next question. Ram will play cricket, do emphatic. इसमें भी हमें एम्फेटिक, अ, करना है, यानी जो सेंटेंस है उसको एम्फेटिक, प्रभावी बनाना है। Ram will play cricket, Ram cricket खेलता है। अब इसको क्या बताना है, राम क्रिकेट खेलता तो है, तो जहां पे sorry, Ram will play cricket, Ram cricket खेलेगा, राम क्रिकेट खेलेगा ही, है ना, ये फ्यूचर टेंस की बात हो रही है। तो फ्यूचर टेंस में हम क्या करेंगे, फ्यूचर टेंस में हम विल डू या फिर शैल डू का यूज करेंगे। तो यहाँ पे जो हेल्पिंग वर्ब है उसके अकॉर्डिंग आपको करना है। तो राम विल प्ले क्रिकेट, यहाँ पे विल दिया हुआ है तो यहाँ पे हम लिखेंगे Ram will do play cricket. ये हो गया हमारा answer, Ram will do play cricket. तो ऐसे ही आपको एम्फेटिक बनाना है, फ्यूचर टेंस में रहे यानी फ्यूचर इंडेफिनिट में रहे, चाहे पास्ट इंडेफिनिट में रहे। पास्ट इंडेफिनिट में हम डीड का यूज करेंगे, प्रेजेंट इंडेफिनिट में हम किसका यूज करेंगे, डू या फिर डज का यूज करेंगे। तो इस तरह से हम एम्फेटिक बना सकते हैं। Now let's see the next question. He is too old to walk, use so that and rewrite. So that का यूज करना है। यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, he is too old to walk, वो इतना कमजोर है कि वो चल नहीं सकता, ऐसा हमें बताना है। ही इज टू ओल्ड, वो इतना ओल्ड है, इतना पुराना है, इतना बूढ़ा हो गया है कि वो चल नहीं सकता। तो सो that का यूज करना है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे he is, he is so old, to की जगह पे क्या लिखेंगे, so, he is so old. उसके बाद हम लिखेंगे दैट, दैट, उसके बाद हम लिखेंगे ही कैन नॉट वॉक। इस तरह से आप लिख सकते हैं सो that का यूज करके। यहाँ पे आपने लिखा हुआ है सो और यहाँ पे आपने लिखा है दैट, तो ये हो गया ही सो ओल्ड, वो इतना बूढ़ा है कि, दैट मीन्स कि, He can not walk, कि वो चल नहीं सकता। तो इस तरह से आप जो है सो that का यूज़, या फिर ऐसा दिया है तो इसमें आप, आपको क्वेश्चन भी आ सकता है कि ये वाला देगा और आपको कहेगा कि टू टू का यूज़ करो, या फिर ये वाला दिया तो इसको यूज़, इसको लिखो, तो ऐसा आपको क्वेश्चन दिया जा सकता है। तो इस तरह के क्वेश्चंस बड़ी ही आसानी से आप बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं। अपनी पढ़ाई आप जारी रखिए और हमारे साथ बने रहिए। हमारे वीडियोस को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना मत भूलिएगा, ताकि हमें भी, भी तो पता चले कि आपकी समझ में ये चीज़ें आ रही है या नहीं आ रही है, या क्या समस्या आ रही है। मैं मिलूंगा एक इंटरेस्टिंग लेसन के साथ नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। तब तक के लिए धन्यवाद।